हाँ भाई, क्या हाल है? जैसे कि आपने टाइटल में पढ़ा कि ये मेरी लास्ट वीडियो है, तो मैं आपसे मुखातिब हूँ आखिरी बार इस स्टूडियो से। ये स्टूडियो की लास्ट वीडियो, ये क्लिक बेट टाइटल था। मैंने थर्ड क्लास हरकत की जो बहुत सारे यूट्यूबर्स करते हैं, दुनिया भर में करते हैं। टाइटल ऐसा रखो कि बंदे क्लिक करें, जानने के लिए क्लिक करें, क्लिक करवा दिया मैंने आपसे। एनीवे, इस स्टूडियो में ये लास्ट वीडियो है, वी आर रीलोकेटिंग, और इसकी मैं पूरी आपको एक कहानी सुनाता हूँ। देखें, जैसे कि आपको याद होगा, मैं हमेशा वीडियो बनाता था अपने बिस्तर पे बैठ के, अपने कमरे से, या गाड़ी में बैठ के, या दुबई की सड़कों पे चलते हुए। वो सिलसिला तो चल रहा था, अल्हम्दुलिल्लाह, लोग मोहब्बत भी दे रहे थे, प्यार भी दे रहे थे, वीडियोस वर हिट। मगर मैंने खुद रियलाइज़ किया कि देखें, काम में हमेशा इनोवेशन लाते रहने चाहिए, हमेशा you have to be you have to stay ahead of the curve. सिलसिला अच्छा चल रहा था अंटिल नवंबर। ये सामने छत टपकने लगी और टिप टिप बरसा पानी, पानी ने आग लगाई और uh, मालूम ये पड़ा कि ये जी गटर का पानी है ऊपर वालों के बाथरूम का। अब ये एक बंगला है और ऊपर चार फ्लैट बने हुए, राइट? तो और खस्ता हाल है, लाइक पच्चीस तीस साल हो गए हैं, तो ये चीज़ें डिटीरियोरेट होती हैं। मैंने मालिक मकान से जिक्र किया, उन्होंने कोशिश की, ऊपर कोई मानने को तैयार नहीं, कोई कह रहा है हमारा बाथरूम नहीं, सामने वालों का, वो कह रहा है उनका, वो कह रहा है उनका। यही करते करते महीना गुजर गया। फिर जब मैंने ये प्रॉब्लम शेयर किया Instagram पे, तो मुझे मालूम पड़ा कि कराची में तो एक बहुत बड़ा मसला है, क्योंकि बिल्डिंगों की इतनी क्वालिटी अच्छी होती नहीं है और जिनके घर पानी गिर रहा होता है गटर का, उन्हीं को इवेंचुअली बनाना पड़ता है, क्योंकि यार वो कहते हैं यार सवा लाख का काम करा ले रादर देन हम बीस लाख की शिफ्टिंग करें। और लोग फिर क्या, लोग तो जेब से हाथ निकाल रहे हैं, भाई हमारी तो जेब खाली है, हमारे पास नहीं है, अगर आपको प्रॉब्लम है आप बनवा दें। तो लोगों को उल्टा दूसरों के बाथरूम बनवाने पड़ते हैं। तो हमने ये भी बोला यार यही कर लेते हैं, लेकिन कोई कोई अपना बाथरूम तोड़वाने को ही तैयार नहीं, बेशक नीचे वालों के लाखों रुपए जाया हो जाए। मगर मैं बहैसियत मुसलमान, मैं ना इशारों पे और निशानियों पे बहुत बिलीव करता हूँ, बिकॉज अल्लाह मियाँ जो है ना जमीन पे आके बोलते नहीं कि बेटा ये काम करना है आपने, अल्लाह इशारे देते हैं, निशानियाँ। और जहां आपको लग रहा, जहां मुझे लग रहा होता है ना कि बहुत बंदिश आ रही है, तो मैं समझ जाता हूँ कि यार कोई ना कोई इसके पीछे कोई एक हिडन मैसेज है that I have to decode. और फिर दैट रिक्वायर्ड माइग्रेशन। तो फिर मैंने एक्टिवली जगह ढूंढना शुरू की और आपको पता है अपने मतलब की जगह मिलना कराची जैसे शहर में बड़ा मुश्किल है। कहीं ये मसला, कहीं वो मसला, कहीं पानी का इशू, कहीं कहते हैं जी लड़के नहीं आ सकते, वगैरह वगैरह, दस सारे इशू। खैर finally we found a very nice space, पड़ी भी है इससे। और मैं हमेशा बिलीव करता हूँ काम को हमेशा आपने री इन्वेस्ट करना होता है अपने काम पे, अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए। और मेरा ये मिशन है कि 2021 में इंशाअल्लाह ताला आपकी दुआओं से और मोहब्बत से मैंने इंटरनेट पे रूल करना है, राइट? तो उसके लिए you need a team, you need more equipment वगैरह वगैरह। तो मैंने टीम भी अपनी थोड़ी सी बढ़ा दी है, थ्री हंड्रेड परसेंट बढ़ा दी अपनी टीम, इक्विपमेंट मैंने ज़्यादा ले लिया है। और जो है नए स्टूडियो में मैं फिर एक नई फील के साथ और धुआंधार इनिंग खेलनी है अब आपके भाई ने इंशाअल्लाह ताला। तो ये मेरे गोल्स हैं। तो मैंने सोचा यार रीलोकेट करते हैं, माइग्रेट करते हैं, और माइग्रेशन में हमेशा से बरकत है, मेरा कामिल ईमान है इस बात पे। आ, तो चले, बहुत ज़्यादा बातें यहाँ हो गई, अब आपको अपना नया स्टूडियो दिखाता हूँ। Three two one.
हाँ भाई न्यू ईयर न्यू मी तो न्यू स्टूडियो भी आपके भाई का हाजिर है। अल्हम्दुलिल्लाह इस पे काफ़ी मेहनत हुई है। और जैसे कि मैंने आपको पिछले सेक्शन में बताया, वहाँ पे गटर के पानी का एक तो यही मसला है भाई, यहाँ पे जितना कुछ कर लो गटर के पानी, ये एक तो हमारी ज़िंदगी में गटर ही आ गया है। बाहर निकलो गटर, अंदर बैठो गटर, गटर ही गटर। खैर everything happens for a good reason. ज़ाहिर है मैं फ्रस्ट्रेटेड था, मैं बड़ा लड़ा झगड़ा, भाई कुछ कर लो वगैरह वगैरह। शिफ्ट होना आसान नहीं है भाई, पूरा सामान उठा के पूरा रेवड़ लेके कहीं और जाओ। पहले तो जगह ढूँढने के हजार मसले भाई, यहाँ पे कहीं कहीं का पानी नहीं आ रहा, कहीं का गैस का मसला, कहीं खैर गैस का हमने कौन से यहाँ पे कढ़ाइयाँ बनानी है भाई, मगर चाय तो चलती है ना यार। अब फिर सबसे बड़ा मसला इलाका, एक तो घर से करीब हो, क्योंकि सारी जिंदगी शारा फैसल पे नहीं गुजारनी मैंने भाई, सारा स्ट्रेस वहाँ निकल जाएगा, सारी एनर्जी जब शारा फैसल पे फंस जाएगी तो काम पे घंटे की क्रिएटिविटी होगी। तो क्रिएटिविटी वाले काम में ये सफर कम करना होता है ताकि सफरिंग कम हो, समझे? तो इलाके घर के करीब। दूसरा सेफ्टी, ठीक है ना, सेफ्टी पिन वाला भाई मसला ये है, हम बैठते हैं देर तक, रात को निकले शॉपिंग हो जाए, शॉपिंग समझते हैं आप, वो आ जाते हैं भाई जरा बड़ा अच्छा मोबाइल है इधर दे दें आप, ट्र करके निकल जाते हैं। ये बड़े मसले हैं, ये भी चीजें देखनी, अबे ये भी फैक्टर देखने पड़ते हैं, गाड़ी का शीशा कोई ना ले जाए, अब पेट्रोल की टंकी, ये मसले हैं हमारे। अबे वो ना, नाली आपकी नाली लेके चले गए कल भाई, देखो बाहर खड़ी हुई थी बाइक, यहाँ पे गली खोद दी लेके बाहर खड़ी की, चौकीदार है नहीं गली में, वो क्या पेट्रोल के साथ अबे नलकी भी ले गए बेचारा, बसों में गया कल तीन कल्ली वल्ली यार। तो शिफ्टिंग इज अ प्रॉब्लम। तो फिर भाई बड़ी ख्वारी, जाहिर है अपने मतलब की जगह, अपने हिसाब की जगह, अपने साइज की जगह जहां अपना काम हो जाए, अल्हम्दुलिल्लाह जगह मिल गई। फिर इसको स्क्रैच से बनाया, ये भी आप तस्वीर देख रहे हैं यहाँ, तो ये तो जिम था, तो इसको हमने पूरा कन्वर्ट किया, इसमें बड़ी मेहनत, और फिर मजदूरों के सर पे खड़े होकर काम कराना पड़ता है, वरना तो भाई रोटी आते ही रोटी का टाइम हो जाता है, अखबार पे खोल के बैठे जाते हैं, भाई काम तो कर लो, ठीक है ना। ये सारी चीजें, दस हजार मसले मसाइल, लाइटें लगाना, ये करना वो करना, I have gone all in. भाई ये आप तस्वीर देख रहे हैं मेरी, ये 2016 की है, अजमान के मेड्स रूम में मैं रहता था, अबे वहाँ खिड़की नहीं थी, अबे सूरज ही नहीं पड़ता था मेरे ऊपर, विटामिन डी की डेफिशिएंसी वहाँ से शुरू हुई, समझ रहे हो? वो पीछे देख रहे हो तस्वीर में, पीछे आइकिया का लैंप है और ये टेबल सामने पड़ा हुआ है, ये सेकंड हैंड लिया था पचास दरब का, जुमेरा विलेज सर्कल, अबे अजमान से जुमेरा विलेज सर्कल वहाँ जाके लिया। आई पर्सनली बिलीव, देखो भाई घर पे बैठ के बिस्तर में बैठ के यूँ करके भी तो मेरा काम चल रहा था, बट अपने काम में बार बार री इन्वेस्ट करो, काम को जितना निखारोगे, अच्छा अच्छा beautiful nice environment sweet rice, मस्त माहौल थे मिठे चौल। ये कोट है, ये पिंडी बॉयज का कोट है और ये बिल्कुल मायने रखता है, जैसा माहौल होता है फिर आइडियाज भी अच्छे अच्छे आते हैं। अब ये घर में बैठे हैं वो टीनी नी नी, अबे एक तो ड्रिलें ही नहीं खत्म होती, कौन सी ड्रिलें कर रहे हैं भाई, ऐसे में कहाँ आइडिया आएगा? आपको थोड़ा सुकून चाहिए, कोई वाइब चाहिए जहां पे बैठ के आपको जो ना आमदे हो। फिर फिर ये कि मैंने इस बार अल्हम्दुलिल्लाह टीम भी बड़ी कर ली, कैमरा नया आ गया, लेंस, ये ऐसे नहीं लिखा, ये रूप ऐसे नहीं आ रहा मेरे पे, मेरे कोई माइयों नहीं चढ़ा हूं मैं कल, ये भाई ये कैमरा है, ये अल्लाह का ये लाइटें वाइटें सब लगाई हैं आप लोगों के मनोरंजन के लिए कि आप बड़े मजे से मजा नहीं आया यूं करके निकल गए। अबे लाखों लगा हुआ है अगले का, भाई थोड़ा सा अप्रिशिएट कर। अच्छा एक और बात भाई, ये ऐसे ही नहीं आ जाता, ये जो आप कहते हो ना यूट्यूब के व्यूज से बड़े पैसे कमा रहे हो, अबे किराया निकल जाता है, हम शुक्र अदा करते हैं, ठीक है। ये इसके लिए हमें फिर जाहिर है ब्रांड इंडोर्समेंट करनी पड़ती है। देखो मैं हूं एक channel Jio A R Y, मौत की खबर चला रहा है, एक्सीडेंट, बम धमाका, लेकिन बीच में जामे शीरी बिकता ही बिकता है, बीच में कोला बिकती बिकती है, चाय बिकती, वो होगी तो चैनल चलेगा। इसी तरह अच्छी अच्छी बातें होंगी, लेकिन कभी बीच में ऐड आ गया, वो इसलिए आता है ताकि ये मनोरंजन, ये ये सस्ते नहीं आते, ये कैमरे के पीछे बैठे हैं, ये महंगे अल्हम्दुलिल्लाह, ये लाइटें सस्ती नहीं है, जाके सदर जाके रेट तो पूछो इनका, ये कैमरों के लेंस, अबे एक सेकंड इधर ही बैठो, ये ये ओ भाई ये दो लाख रुपए हैं, ये यूं करके गिरे गए दो लाख, ये ऐसे नहीं आ जाते भाई, इनके पीछे भागना पड़ता है। तो अगर कभी आपको अगर कोई वीडियो शेड्यूल नजर आ जाए जहां पे अगर मैं कोई प्रोडक्ट बेच रहा हूं, तो ये समझ लिया करें यार ये आप ही के ऊपर इन्वेस्टमेंट हो रही है, ये गाड़ी चलेगी तो काम होगा भाई, भूखा बैठ जाऊंगा तो फिर फिर खुद पोस्ट लगाओगे कि यार हुकूमती इमदाद के मुंतजर, अबे भाई नहीं होना मुंतजर उनका, तभी तो हम कर रहे हैं काम, तो बुरा नहीं मनाया करें। एनीवे तो भाई ये सीन है, और री इन्वेस्ट करें, जो भी आपका बिजनेस हो उसको निखारें, उभारें, खूबसूरत बनाएं, अबे और मजा आता है। उधर क्या होता था, हमें शूट कुछ भी आउटडोर करना होता था, गली में आना होता था, अब उसमें बाइक भी टर करके जा रही है, ये भी हो रहा है, दस हजार मसले। यहाँ पे लॉन है, हम जो भी आउटडोर होता है बाहर लॉन में कर लेते हैं। बेकार फिल्म वाले बराबर रूम में है, हम साथ ही काम करते हैं भाई। वो देखा है ना, सीएनजी स्टेशन सारे साथ ही खुलते हैं, यहां रश हो इधर आ जाओ, तो हम भी साथ ही रहते हैं, इधर रश है बिजनेस का इधर आ जाए, इधर रश है उधर है, ऐसी बाट बूट के चलते हैं हम, ठीक है ना। तो वो इंशाल्लाह उनका भी बड़ा खूबसूरत बना है, वो अपनी वीडियो में रिवील करेंगे। अभी आप मेरी वीडियो में ये वाला देख लें। तो इसमें मैंने ये तीन सेटअप लगाए, ये पॉडकास्ट का सेटअप है, तीन सोफे अल्हम्दुलिल्लाह बनवाए मैंने, क्योंकि कभी कभी दो गेस्ट भी हो जाते हैं, ठीक है।
और इसी कैमरे के पीछे Ask Ganjiswag जो क्यू एन ए सीरीज में करता हूँ यूट्यूब पे, उसका वहां पर है, जरूर आइए, जो भी मसले मसाइल हो जरा आके सुने वहां पे लोगों के क्या प्रॉब्लम्स हैं, आपको अपनी प्रॉब्लम छोटी लगेंगी। और शॉर्ट्स वीडियोस का जो कि इंफॉर्मेटिव वीडियोस होती हैं वो इस दीवार पे। तो एक ही स्टूडियो में अब आपको वही नहीं एक ही बार वही चार पोस्टर जो चार साल से मिल रहे हैं, मेरी मजबूरी थी, कमरा छोटा था, कहां कितना घुमा लेता वहां, तो यहां पे मैंने वेरिएशन दी है ताकि हर बार आपको चलो यही Ganjiswag मिल रहा है, पीछे तो कुछ नया देखने को मिल रहा है, समझ रहे हैं ना मेरी बात। बाकी आपके आ, ये भी मैंने इसमें कुछ चीजें रखी हैं, अभी तो ये बहुत खाली है शेल्फ, आप भी कुछ आइडियाज दीजिएगा, मिनीचर विनीचर वगैरह वगैरह। मुझे अपनी तस्वीर नहीं लगानी थी, मैंने रॉबर्ट डेनेरो लगा दिया, टैक्सी ड्राइवर। तो ये सीन है, आप भी थोड़ा ओपिनियन दीजिएगा। बाकी बताएं कैसा लगा सेटअप। ये इंडस्ट्रियल पाइप का काम हुआ हुआ है पीछे, इसको इंडस्ट्रियल पाइप का कहते हैं, रॉट्स नाम की एक कंपनी है, उन्होंने बड़ा अच्छा बना के दिया है। और ये मैं चाह रहा था तो थीम थोड़ी सी, चूंकि काम थोड़ा सा सीरियस नेचर का होता है तो मुझे फंकी कलर नहीं चाहिए थे, ग्राफिटी व्राफिटी वगैरह नहीं चाहिए थी, तो मैंने सिंपल टोन ये ग्रे और व्हाइट का कॉम्बिनेशन दे दिया। अगर आपको व्हाइट समझ नहीं आ रहा बता दें, कुछ और कर लेंगे, मसले पिंक नहीं बता देना भाई, यहाँ पे कोई बबल गम नहीं हो रही, यहाँ पे कोई वो गुड़िया के बाल नहीं खा रहे, समझ रहे हैं ना आप। तो ये सीन है। तो लाइट्स कैमरास एक्शन वैक्शन सब हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह। काफी सारे जबरदस्त गेस्ट मैंने लाइन अप किए हुए हैं, अच्छी अच्छी पॉडकास्ट आपको देखने को मिलेगी, इंफॉर्मेटिव भी, और वो जो कि लोगों की हेल्प करे किसी तरह, लोगों के लिए वो उन टॉपिक्स पे बात करेंगे जो टॉपिक्स आपको अमूमन टीवी पे देखने को नहीं मिलते। अभी मैं कंपाइलेशन देख रहा था एक ड्रामे का, सिर्फ चमाटे ही हो रहे थे, दो मिनट तक सिर्फ चमाट, इसको उसको चमाट, वो उसको चमाट। ऐसा नहीं करना भाई, कोई काम की बात करनी है, लोग कुछ सीखे समझे आगे बढ़े, जिंदगी अपनी अच्छी करें, अच्छे अच्छे लोग बुलाने। मैंने तो काफी लाइनअप किए हुए हैं। आपको अगर लगता है कि कोई ऐसा गेस्ट जो कि आप इस शो पे देखना चाहते हैं तो जरूर कमेंट के नीचे बताइए, हम कोशिश कर लेंगे भाई उनसे रीच आउट करने की। वक्त दे दिया तो हम बिठा देंगे, आपकी ख्वाहिश है। हम तो चाहते हैं इंटरेस्टिंग कॉन्वर्जेशन हो, इंटरेस्टिंग टॉपिक्स पे बात हो, जिससे लोगों का भला हो, मुल्क का भला हो, मुल्क किसी डायरेक्शन में तो जाए। अब ये तो घूम फिर के फिर वही गटर का पानी, गटर के पानी में फंस गए सारे। तो ये सिचुएशन थी। शुरू में मुझे थोड़ा सा कोफ्त हो रही थी, मगर वो कहते हैं ना, हर अल्लाह मियां जमीन पे आके नहीं बताता कि बेटा अब तूने थोड़ा इधर जाना है। मैं जब यूएई में नौकरी कर रहा था, मैं बड़ा फ्रस्ट्रेट हो रहा था, तो अल्लाह मियां ने आके नहीं बताया, ये रास्ता मिल गया, यहां से मुझे लगा कि शायद जिंदगी चेंज हो सकती है, मैंने कर लिया। तो इसी तरह इशारे ही मिलते हैं, ये इशारे समझने होते हैं। शुरू में कोफ्त होती है, मुझे भी बड़ा बुरा लगा यार, इतनी मेहनत से मैंने स्टूडियो बनाया, गटर का पानी टपक रहा है, समझ रहे हैं। मगर वो कहते हैं ना कि जब आप प्रोसेस से गुजर रहे होते हैं तब वो जहर लग रहा होता है, लेकिन जब आप एक जगह मंजिल पे पहुंच जाते हैं, पीछे पलट के देखते हैं, तो आपको लगता है वो मेरे लिए बेहतर था। तो मेरे लिए ये भी बेहतर था कि चलो वहां, क्योंकि वहां काम लिटरली दो दिन बाद शुरू होना था, दो दिन पहले लीक हो गया। ये अल्लाह मियां का मैसेज था, ये अल्लाह मियां ने मैसेज भेजा कि बेटा अब यहां से थोड़ा माइग्रेट करो, थोड़ा अपग्रेड करो, काम को और निखारो, जितना उसमें बरकत डालोगे और इंशाल्लाह, मैं तो इसी चीज पे बिलीव करता हूं। तो आप जो भी काम करते हैं, मुश्किलात आएंगी, फ्रस्ट्रेट सबसे पहले आपने घबराना नहीं है, ठीक है, फ्रस्ट्रेट नहीं होना, उसको एज अ साइन देखें, उसको उससे उसको समझें कि यार अल्लाह मियाँ क्या कहना चाह रहे हैं मुझसे। अगर ये छाट टपक रही है, अल्लाह मियाँ कुछ कहना चाह रहे हैं मुझसे, क्या मुझे ये करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए? इस तरह एनालाइज करेंगे, हर चीज देखें हमारा कामिल ईमान है, हर चीज के पीछे बेहतरी होती है, कोई ना कोई हमारे लिए बेहतरी होती है, हमें वक्ती तौर पर फ्रस्ट्रेशन होती है। कई कई ऐसी भी सिचुएशन है अल्लाह मियाँ से शिकायत कर बैठते हैं कि यार अल्लाह मियाँ क्या मैं ही मिला, सब छोड़ के सारी मुसीबत मुझ पर डाली थी, मगर उसमें हमारे लिए कोडेड मैसेज होता है जो शायद हम उस वक्त नहीं पढ़ पा रहे होते। तो हमेशा पॉजिटिवली चैनलाइज करें चीजों को, सोचें, समझें, एनालाइज करें कि क्या पता इसमें मेरी ही कोई बेहतर है या अल्लाह मियाँ मुझे एक स्टेप आगे लेके जाना चाह रहा है। दोबारा ये तस्वीर देख लें स्क्रीन पे, कहां बैठा था मैं पांच साल पहले, उस कमरे में खिड़की नहीं थी भाई। ये जो टेबल है, जो पुराने मेरे फॉलोअर उनको याद होगा, मेरी इसी टेबल पे मोजे सूख रहे होते थे। अबे मोजे ऊपर वो था सेंट्रल एसी, उसकी मैंने पंखा यूं मोड़ा हुआ था, वो मोजे सुखा रहा होता था मैं वहां पे। अबे कपड़े सुखाने की जगह नहीं थी। आज अल्लाह ने इस काबिल किया, उसकी भी एक वजह कंसिस्टेंसी, परसिस्टेंस ओवरकम्स रेजिस्टेंस। ये तीन लफ्ज लिख लो, सामने लगा लो, जहां खुले जो जहां सोते हो ना दीवार पे सामने लगवा दो बड़ा बड़ा, वो लाइट होना से जिन्होंने मेरा वो साइन बनाया उसी से ही बनवा लो, ताकि उठते ही उस पर नजर पड़े। परसिस्टेंस ओवरकम्स रेजिस्टेंस। मैं रुका नहीं, मुझे लोगों ने बड़े कमेंट आज तक गालियां देते हैं यार। वो भाई देखो, काम कर, बात करना, काम करना मेरा फर्ज है, गाली देना आपका जर्फ है। मैं एक एक के घर पे आके तो नहीं तो आपकी जबान को पुलिस कर सकता, ठीक है। जो आपने सीखा, जो मैंने सीखा मैंने बोल दिया, जो आपने सीखा आपने बोल दिया, ठीक है। तो लोग कहेंगे, लोग दस बातें बनाएंगे, आपने रुकना ही नहीं है, आपने अपना काम चुप करके करते रहना, करते रहना, करते रहना। कंसिस्टेंसी दे दो आप। ये मैल्कम ग्लैडवेल की किताब ये रखी हुई, ये देखो भाई, काम की चीजें भाई साथ रखता हूं। ये आउटलायर्स, इसमें इसने कहा है दस हजार घंटे दे दो, कोई भी काम कर रहे हो, ना पहुंचे कहीं मेरा नाम बदल देना, लिखा है इस किताब में। तो दस हजार घंटे लगाए मैंने, शुरू में नहीं देखते थे लोग यार। अबे भाई मैंने जब लोग मुझे बोलते हैं माशाल्लाह आपके इतने फॉलोइंग है, भाई जब मैंने पहली बार पेज बनाया था, पहला लाइक मेरा था, दूसरा अम्मी का था। तो मां के पेट से कोई नहीं लाता, मेहनत करनी पड़ती है, कंसिस्टेंसी देनी पड़ती है। फिर देख लें तस्वीर अगर दिल कर रहा है तो। 2016 में मैं कहां था, कंसिस्टेंसी रखी, छुट्टी नहीं की, काम के साथ दयानतदारी, आके 16-16 घंटे बैठा, आज भी बैठता हूं। लोग कहते हैं अब तो आप बड़े मशहूर आदमी हैं, आराम से चिल करें। नहीं भाई, भाई चिल करना है थोड़ी है यहाँ पे, सुकून सिर्फ कब्र में। खान साहब की ये बात आप समझे नहीं, लोगों ने बड़ा मजाक उड़ाया, सुकून सिर्फ कब्र, हमारा तो वहां पे भी नहीं है जो हमारे अमाल हैं भाई, उधर तो बिच्छू पार्टी, बिच्छू गैंग सब पहुंचे हुए होंगे, समझ रहे, अल्लाह माफ करे। तो जिंदगी तो नाम ही स्ट्रगल, कांस्टेंट स्ट्रगल का नाम है। जिस दिन आप बैठ गए कि यार बस अब मैं आराम करना है, और मैंने अबे आराम करने आया दुनिया में, क्या काम करना है, मेहनत करें, घबराएं नहीं। ये ना सोचे कि मेरे पास छोटा फोन है, मेरे पास बीस हजार रुपए हैं, मेरा है, मेरा तो कुछ नहीं हो सकता।
कभी किसी के बारे में बुरा नहीं सोचा, कभी किसी के नंबर्स नहीं देखे। अब आजकल वो एक छोटी बच्ची जिसकी माशाल्लाह बहुत वायरल हो गई है, मैं देख रहा हूँ अपनी न्यूज़ फ़ीड में, आसपास सुन रहा हूँ, अरे उसके तो इतने लाख हो गए, अरे उसके तो इतने हो गए, अरे तू अपना काम कर, छोड़ उसको, वो अपनी किस्मत का कर रही है, तू अपनी किस्मत। जो लोग दूसरों पे नज़र रखते ना, उसने ये जूते पहने हुए, उसने ये गाड़ी चला रहा है, वो ये ही करते रहते ज़िंदगी भर। मैंने कभी अल्हम्दुलिल्लाह नहीं किया, हमेशा सबके लिए खुश हुआ, हमेशा सबके लिए दुआ की अल्लाह और दे। और उसी के बदले देखो, हम जो है ना वो सेल है, सेल नज़र नहीं आ रहा भी दिखाता, जो चार्ज दोगे वही चार्ज आएगा, ठीक है। हम बैटरी सेल है पूरी दुनिया के, पॉजिटिव दोगे पॉजिटिव आएगा, नेगेटिव दोगे नेगेटिव आएगा। सारा दिन चिड़चिड़ करोगे, शिकायतें करोगे, उसके पास ये क्यों है, उसके पास क्यों है, कायनात जो है ना लॉ ऑफ़ अट्रैक्शन पे चलती है, वो आपको वही मुसीबतें देगी, ले और फंस तू। खुश रहना सीखे दूसरों के लिए, ठीक है। ये ना देखे उसके कितने, अबे मेरा तो नौ साल से बना हुआ Instagram अभी ढाई लाख पे पहुँचा है, मैं भी बोल सकता हूं ना यार वो अगला मिलियन पे कैसे पहुँच गए, कुछ भी नहीं। अरे छोड़ो यार, उसकी अपनी किस्मत है, खल्ली वल्ली यार। अपना काम दिल लगी से करें, अपना काम जो है ना इबादत की तरह करें। हमने ना काम को रखते हैं, समझ रहे हैं ना आप, काम को इबादत समझें। खाली इबादत नमाज रोजा हज नहीं है, ये भी इबादत है। जो भी आप काम करते हैं दयानतदारी से, क्योंकि उससे आपका पेट भरता है, आपके बच्चों का पेट भरता है, तो उसके साथ दिल लगाएं, ईमानदारी करें। मैं, मेरा तो कामिल ईमान है, ना मिले भाई पैसा वापस, ऐसा हो ही नहीं सकता। कुदरत का निजाम ही है यार, ये फॉलो करो ये मिलेगा, ये करोगे तो ये मिलेगा। हम समझते नहीं इस चीजों को, हम सिर्फ हसद में रह गए, उसके पास ये क्यों है, ये कैसे आ गया, वे कैसे आ गया। अरे भाड़ में जाए यार, तुम अपनी मेहनत करो तुम्हें भी मिलेगा। सो घबराए नहीं, परसिस्टेंस हो जाए, जो भी काम कर रहे हैं कंसिस्टेंसी से दे दे पांच साल। मेरे, अगर मेरी बात समझते हो, बड़ा भाई समझते हो, पांच साल दे दो, इंशाल्लाह you will make it, मगर दयानतदारी के साथ। किसी का बुरा नहीं सोचना, किसी के कीड़े नहीं निकालना, अपने काम पे वो कहते हैं ना, सर नीवा करके, सर नीचे करके अपना काम। घोड़ा, वो घोड़े के लगे होते ना यूं, वो लगवा लो यहाँ पे, इधर ही देखना है, ये मेरा गोल है, मुझे नहीं देखना कौन क्या चला रहा है, मुझे नहीं देखना कौन कितने आठ अरब के घर में रह रहा है, मुझे देखना ही नहीं है, मेरा गोल ये है। मैंने एक टिकटॉक मैंने शेयर की थी अपने Instagram पे, उसमें खातून कहती हैं, उनके वालिद साहब ने कहा था, you go where your eyes go, जहां आपकी नजरें होती है आप वहीं जाते हो या उल्टा जाते हो। तो बार बार माजी में देखोगे, छोड़ के चली गई तो उधर ही पड़े रहोगे। आगे देखो भाई, आने वाले को रोको नहीं, जाने वाले को टोको नहीं। You go where your eyes go, आगे ही देखना है भाई, वही मेरा गोल है, मुझे ये डिस्ट्रैक्शन चाहिए ही नहीं है। यहां से भी आवाजें आएंगी, यहां से भी आएगा, ये ये, ये कोई टांग खींच रहा होगा, कोई गालियां दे रहा होगा, कोई मजाक उड़ा रहा होगा। अरे यार मेरे अपने ही दोस्त मजाक उड़ाते थे मेरा, ये क्या काम कर रहा है तू, आज सबको बताते फिरते हैं हमारा भाई बचपन से दोस्त है यार हमारा। ये ये फैक्टर है, ये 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 फैक्ट है। तो दयानतदारी से काम करें, दुआ करें अपने लिए भी और मेरे लिए भी दुआ करें कि ये जो है ना इसके जरिए अच्छी बातें जाएं जिससे लोगों का भला हो। क्योंकि मैंने भी हमेशा अल्लाह मियाँ से ही दुआ की, मैंने कभी नहीं बोला मुझे बड़ी गाड़ी चाहिए। आप जो फॉलो करते देखते हैं छोटी सी गाड़ी चलाता हूं मैं, कभी नहीं मांगी बड़ी बड़ी चीजें, बस हमेशा ये मांगा कि भाई मुझे आ, मैं लोगों के काम आ जाऊं किसी तरह, मेरी वजह से लोगों की ज़िंदगी अच्छी हो जाए, मैं वो एक फनल बन जाऊं जिसके थ्रू जो है लोग लोग अच्छी चीज़ें सीख लें। तो मैं इसको इबादत समझता हूँ। ये बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इससे गन डालूंगा सर, बड़ा आसान है वायरल होना, गन डालो धड़ाधड़ फॉलोअर धड़ाधड़ आपकी। अच्छा काम करना हमेशा मुश्किल होता है भाई। सच का रास्ता, हक का रास्ता, नेकी का रास्ता हमेशा लंबा होता है और मुश्किल होता है, मगर मंजिल पे वही लेके जाता है। सो हिम्मत नहीं हारना, ख्याल रखना, दुआ करें अपने लिए भी, मेरे लिए भी। और once again congratulations to me and to you कि अब आपको जरा अच्छी अच्छे <laughs> व्यूज मिलेंगे और अच्छी क्वालिटी में इंशाअल्लाह ताला। और ज़रूर रिकमेंड कीजिएगा whatever you want to see, whoever you want to see, whatever you want to see on the background. और Ask Ganjiswag का चैनल ज़रूर फॉलो करें यूट्यूब पे, उस पर काफ़ी अच्छे सवाल आ जाते हैं। आपके कोई सवाल हो ज़रूर आके पूछेगा। I am always here to help. I try my best to be as responsive as I can. And बस फिर इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे, दुआ करते हैं, uh, आपसे विदा लेते हैं और इंशाल्लाह अपना ख्याल रखिएगा। हाफ़िज़।